आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं संयुक्ता बनर्जी। प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी आज भोपाल में भाजपा कार्यकर्ता महाकुंभ को संबोधित कर रहे हैं। भोपाल के जंबूरी मैदान में अटल बिहारी वाजपेयी परिसर में आयोजित इस महाकुंभ में बड़ी संख्या में भाजपा कार्यकर्ता उपस्थित हैं। इस कार्यक्रम के साथ ही भाजपा अपने चुनावी अभियान का आगाज कर रही है। यहां सरकार की उपलब्धियों को लेकर कई प्रदर्शनियां भी लगाई गई हैं। इससे पहले पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह ने कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए कहा कि वर्ष 2019 तक भाजपा देश के हर बूथ और हर गांव तक पहुंचेगी। वहीं मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कार्यक्रम में कहा कि प्रधानमंत्री श्री मोदी और राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री शाह की जोड़ी ने अपने प्रयासों से भाजपा को इस स्तर पर ला दिया है कि देश को अंतर्राष्ट्रीय पटल पर एक अलग पहचान मिल गई है। श्री चौहान ने कहा कि देश जिस तरह से विकास के पथ पर अग्रसर है, वो श्री मोदी की दूरदर्शिता का परिचायक है। मुख्यमंत्री ने कहा कि कांग्रेस ने मध्यप्रदेश को एक बीमारू राज्य बना दिया था, लेकिन हमारी सरकार ने इसे विकसित राज्यों की श्रेणी में ला दिया है। उन्होंने कहा कि मैंने जो भी घोषणाएं की उन्हें साकार कर दिखाया। वहीं भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष राकेश सिंह ने कहा कि हम गौरवान्वित होते हैं जब प्रधानमंत्री स्वस्थ भारत के संकल्प को पूरा करने के लिए आयुष्मान भारत योजना का शुभारंभ करते हैं। उन्होंने कहा कि ये वो मध्यप्रदेश है जहां बच्चियों के साथ क्रूरता करने वालों को फांसी दिलाने के लिए सबसे पहले कानून बनाया गया। इससे पहले भोपाल के स्टेट हैंगर पर प्रधानमंत्री श्री मोदी और पार्टी अध्यक्ष श्री शाह का स्वागत किया गया। वहीं कांग्रेस के आला नेतृत्व ने भाजपा कार्यकर्ता महाकुंभ पर सवाल किए हैं। पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष कमलनाथ ने छिंदवाड़ा में संवाददाताओं को संबोधित करते हुए कहा कि ये महाकुंभ नहीं, शासन का कुंभ है। उन्होंने आरोप लगाया कि भाजपा के भोपाल में आयोजित महाकुंभ में सरकारी पैसे का दुरुपयोग हुआ है। वहीं प्रदेश विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष अजय सिंह ने भी ट्विटर पर प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी और भाजपा अध्यक्ष अमित शाह का मध्यप्रदेश में स्वागत करते हुए लिखा कि प्रधानमंत्री से आग्रह है कि कथित दस लाख कार्यकर्ता महाकुंभ में मंत्र देने के बाद इस प्रदेश की जनता को ये भी जवाब दीजिए कि वे राफेल घोटाला और ई टेंडर घोटाले पर मौन क्यों हैं। उच्चतम न्यायालय ने कहा है कि चुनाव लड़ने से पहले सभी उम्मीदवारों को अपने आपराधिक रिकॉर्ड की जानकारी निर्वाचन आयोग को देनी होगी। प्रधान न्यायाधीश दीपक मिश्रा की अध्यक्षता में पांच न्यायाधीशों की संविधान पीठ ने कहा कि नागरिकों को अपने उम्मीदवार के रिकॉर्ड के बारे में जानने का अधिकार है और राजनीतिक दलों को अपने उम्मीदवारों से संबंधित रिकॉर्ड अपनी वेबसाइट पर डालने होंगे। प्रधान न्यायाधीश ने उम्मीदवारों के खिलाफ आरोप तय होने के बाद उन्हें चुनाव लड़ने के लिए अयोग्य ठहराने की मांग करने वाली जनहित याचिका पर सर्वसम्मति से फैसला सुनाया और कहा कि संसद को यह सुनिश्चित करना चाहिए कि अपराधी राजनीति में न आने पाएं।
राज्यपाल आनंदीबेन पटेल ने बच्चों में पढ़ने की आदत विकसित करने पर जोर दिया है। उन्होंने कल भोपाल में इसी उद्देश्य से एक कार्यक्रम आयोजित करने के लिए स्कूल और उच्च शिक्षा विभाग के अधिकारियों की बैठक ली। बैठक में नौ अक्टूबर को सुबह साढ़े आठ बजे से पैंतालीस मिनट का पढ़े भोपाल कार्यक्रम आयोजित करने का निर्णय लिया गया। इसमें स्कूल और कॉलेज के विद्यार्थी भाग लेंगे। राज्यपाल ने कहा कि अगर स्कूलों में पर्याप्त व्यवस्था नहीं है तो यह कार्यक्रम मैदान या बगीचे या सामुदायिक भवन में आयोजित किया जा सकता है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान 27 सितंबर को नर्मदा के संगम स्थल कलमेरवाड़ी में नर्मदा मालवा लिंक योजना का लोकार्पण करेंगे। इस योजना से एक गांवों की पचास हजार हेक्टेयर से अधिक कृषि भूमि में सिंचाई सुविधा निर्मित होने के अलावा पीने का पानी भी उपलब्ध होगा। मुख्यमंत्री ने 2012 में इस योजना की घोषणा की थी। अब कुछ समाचार संक्षेप में। खाद्य मंत्री ओमप्रकाश धुर्वे ने कल खाद्य संचालनालय में राज्य उपभोक्ता हेल्पलाइन का शुभारंभ किया। एक आठ शून्य शून्य दो तीन तीन शून्य शून्य चार छह डायल करने पर लोगों को उनकी शिकायत और समस्या का समाधान घर बैठे मिलेगा। गुना में आगामी विधानसभा चुनावों के मद्देनजर उड़नदस्ते और निगरानी दलों के कुल सोलह सोलह दल गठित किए गए हैं। एक सौ साठ शासकीय सेवक इसके लिए तैनात किए गए हैं। वहीं शिवपुरी जिले में मतदाताओं को इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन और वीवीपैट के प्रति जागरूक कर उन्हें अपने मताधिकार का उपयोग करने के लिए प्रेरित किया जाएगा। और मुरैना में जिला चिकित्सालय से लाखों रुपए कीमती ग्रेनाइट चोरी हो गया है। इसके साथ ही प्रादेशिक समाचारों का ये बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।